हेलो एवरीवन, मेरे चैनल educationwithbk में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं, मैं आप लोगों को झारखंड का एक बहुत बड़ा ब्रेकिंग न्यूज़ बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे ब्रेकिंग न्यूज़ निकल कर क्या आई है मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आप झारखंड के बेरोजगार अभ्यर्थी हैं, आप झारखंड में जॉब पाना चाहते हैं, तो आपके लिए एक बहुत बड़ा अपडेट निकल कर आई है। आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशी की बात है कि राज्य में जो है कि नौकरियों की बहार लगने वाली है और जितने भी पद खाली हैं उसे जो है कि अब भरा बहुत ही जल्द जो है इसे भरा जाने वाला है। तो मैं इस वीडियो में आगे सब कुछ बताने वाला हूं। और अगर आप इस वीडियो को पूरे आप इसके बारे में आप पूरे लास्ट तक जानना चाहते हैं तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए आप इसे लास्ट तक देखिए। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे देखिए कि हेमंत सोरेन ने दिया आदेश, यानी हेमंत सोरेन ने यह आदेश दे दिया है कि जितने भी पद खाली हैं उसे जल्द से जल्द भरा जाए, ठीक है। और हेमंत सरकार ने यह फैसला लिया है कि जितने भी राज्य में खाली पड़े पद हैं उन्हें लगभग लगभग कितने एक लाख लगभग जो पद हैं खाली पड़े हुए हैं, तो उन्हें जल्द से जल्द भरा जाए और जो भी बेरोजगार लोग हैं उन्हें जो है कि रोजगार का सृजन किया जाए। और ऐसा जो मतलब कहने के बाद, आदेश देने के बाद जो है, यानी हेमंत सोरेन के द्वारा जो आदेश दिया गया, इसके बाद जो है कि सरकारी विभागों में जो काम, जो विभागों में जो प्रक्रिया है वह बहुत ही तेज़ी से शुरू कर दी गई है। यानी सरकारी विभागों विभागों में इसकी प्रक्रिया शुरू हो चुकी है दोस्तों। तो यह आप लोगों के लिए बहुत बड़ा खुशी की बात है कि यहाँ पे जो सरकारी विभागों में जो प्रक्रिया है उसे शुरू कर दी गई है। और यहाँ पे देखें कि हेमंत सोरेन ने ऐसा कहा है कि रिक्त पदों को जल्द से जल्द भरें और कार्यों और ऐसे कार्यों को करें जिससे कि रोजगार का सृजन हो, ठीक है। और देखिए यहाँ पे एक लाख पदों पर होगी भर्ती, यानी इस बार जो है लगभग लगभग एक लाख पदों पर भर्ती होने वाली है, क्योंकि झारखंड राज्य में बहुत सारे सरकारी पदों पर अभी जो रिक्त पदे हैं तो उसे भरने के लिए आदेश दिया गया है। तो बहुत सारे बड़ा मतलब वैकेंसी इस बार आ सकती है दोस्तों। और इसके लिए जो है कि इसी माह में जारी हो सकती है विज्ञापन, यानी इसके लिए जो भर्ती के लिए जो और जो भी मतलब अपडेट है, इसके लिए जो भी विज्ञापन है उसे जो है कि इस माह यानी कि फरवरी के लास्ट वीक तक जो है कि इसे जो है कि विज्ञापन को जारी किया जा सकता है। ऐसा क्या है कि दोस्तों कि कर्मियों की कमी के कारण जो है कि झारखंड राज्य में बहुत सारे कार्य जो हैं कार्य कामकाज पे जो है बहुत बड़ा असर पड़ रहा है। और ऐसे में जो खाली पड़े पद को भरने के लिए मुख्यमंत्री के द्वारा जो आदेश दिया गया, इससे क्या है कि जो झारखंड के जो भी बेरोजगार युवा हैं, युवतियां हैं, उनमें एक उम्मीद जगी है, ठीक है। और साथ ही यह बता दूं कि अगर क्या है कि मुख्यमंत्री ने जो स्थानीय नीति में संशोधन के संकेत दिए हैं और नियोजन नीति के बारे में जो भी फैसला बाकी है, इसके बारे में भी फैसला भी बाकी ही है। तो इस ये जो आप देख रहे हैं इसके बारे में, नियोजन नीति के बारे में आप लोगों को हो सकता है कि चौदह फरवरी को कुछ अपडेट दिया जाएगा। तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा। जो भी अपडेट होगा मैं आप लोगों को इस चैनल पे बता दूंगा। तो यहाँ पे यह बहुत बड़ी अपडेट यही है दोस्तों कि जितने भी सरकारी जो विभाग हैं उन लोगों के द्वारा जो है कि कार्य को यानी सभी प्रक्रिया को शुरू कर दी गई है और वो भी बहुत तेज़ी से शुरू कर दिया गया है दोस्तों। और यहाँ पे कौन-कौन से पद में कितने मतलब कौन-कौन से विभाग में कितने पद खाली हैं, मैं इसके बारे में भी आप लोगों को बताने वाला हूं इस वीडियो में। तो चलिए मैं आप लोगों को आगे दिखाता हूं। जैसे आप यहां देख रहे हैं जो विभागों में खाली पद, कौन से विभाग में कितने पद खाली हैं। जैसे यहाँ आप देख रहे हैं कृषि विभाग, तो कृषि विभाग में कुल कितने पद खाली हैं, तो दो हज़ार छः सौ अठासी। भवन निर्माण में सात सौ पंद्रह, पशुपालन विभाग नौ सौ संतानवे, राज्यपाल सचिव वाले में तो छः, कैबिनेट के लिए एक सौ इक्कीस, निर्वाचन के लिए इकतालीस, ठीक है। इस तरह से और आगे बढ़ते हैं तो सहकारिता में एक सौ बीस पद खाली हैं, ऊर्जा विभाग में तिरपन पद खाली हैं, उत्पाद विभाग में पाँच सौ बावन पद खाली हैं, वित्त विभाग में सात सौ बाईस पद, राष्ट्रीय बचत में पचहत्तर, वाणिज्य कर में दो सौ छियासी। इस तरह से आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पे। और देखिए आगे खाद्य पूर्ति में एक सौ नौ पद खाली हैं, वन एवं पर्यावरण में तीन तीन हज़ार छियासी, स्वास्थ्य विभाग में नौ हज़ार तीन सौ अस्सी और गृह विभाग में बीस हज़ार दो सौ चौबीस पद खाली हैं। सूचना जनसं-, जनसंपर्क में सात सौ चार पद खाली हैं और उद्योग विभाग में जो है कि एक हज़ार साठ पद खाली है। और यहाँ पे श्रम विभाग में देखिए कि एक हज़ार एक सौ पचासी, सॉरी दोस्तों, एक हज़ार एक सौ पचासी पद जो है कि खाली हैं। और यहाँ आगे देख रहे हैं कि विधि विभाग में जो है कि सोलह सौ दस पदे खाली हैं, खान विभाग में जो है कि चार सौ छिहत्तर पद खाली हैं और जेपीएससी विभाग में जो है कि अड़सठ पद खाली हैं और संसदीय कार्य में बाईस पद, कार्मिक विभाग में एक सौ छः पद, ठीक है। अब यहाँ देखिए योजना विभाग जो है उसमें दो सौ अड़तालीस पद खाली हैं, राजस्व विभाग में जो है बारह सौ इकहत्तर पद खाली हैं, पेयजल विभाग में सात सौ नवासी, सात सौ उनासी पद खाली हैं और कार्मिक राजभाषा में दो सौ नौ पद खाली हैं, पथ निर्माण में सात सौ पैंसठ पद खाली हैं और ग्रामीण विकास में चौंतीस सौ अंठानवे पद खाली हैं। आगे देखिए तो जल संसाधन में बत्तीस सौ सत्ताईस पद खाली हैं और नगर विभाग में सैंतालीस पद खाली हैं, पर्यटन विभाग में एक सौ एक पद खाली हैं, लघु सिंचाई में छः सौ सत्तावन पद खाली हैं, कल्याण विभाग में बारह सौ सड़सठ पद खाली हैं, खेलकूद विभाग में कितने तो एक सौ इकतालीस पद खाली हैं। इस तरह से मतलब यहाँ पे जो खाली पद हैं उसके बारे में यहाँ पे कुछ दिखाया मैंने। तो ये इन सबों पर जो है कि बहाली जो है कि बहुत ही जल्द होने वाली है और इसके लिए जो है कि जो भी प्रक्रिया है वह शुरू हो चुकी है। सबसे बड़ा अपडेट यही है दोस्तों कि जो सरकारी विभाग हैं वहाँ पे जो है कि सभी प्रक्रियाओं को शुरू कर दिया गया है। और ऐसा जो है कि आदेश जो है कि हमारे मुख्यमंत्री श्री माननीय हेमंत सोरेन जी के द्वारा दिया गया है। तो बहुत ही जल्द आप लोगों के सामने खुशी आने वाली है दोस्तों। तो अगर यहाँ पे अगर आप बेरोज़गार हैं तो आप लोग इस बार जो है कि आप तैयार रहिए और बहुत ही जल्द आप लोगों के सामने सामने जो है कि ये अपडेट आने वाली है, विज्ञापन जो है आप लोगों के सामने बहुत जल्द आने वाली है दोस्तों। तो यही था हमारा आज की वीडियो में। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल से में नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरे द्वारा दिए गए इस तरह की वीडियो को आप तक पहुंच सके। ठीक है, तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलिए थैंक यू दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।